देखिए गाइस, यम्मी tasty roti ka nashta, बची हुई रोटी का नाश्ता। अब इस रेसिपी को देखने के बाद आप कभी भी रोटी फेंकना नहीं चाहेंगे, सोचेंगे कि कुछ नहीं तो यही बना लेते हैं। और इसमें गाइस जो बच्चे सब्जियां नहीं खाते हैं तो आप इसमें अपने मन चाही वेजिटेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए इतना टेस्टी यम्मी नाश्ता बनाने के लिए हमें क्या करना है, इसमें आप अगर प्रोसेस चीज़ वगैरह डाल देते हैं तो ये पिज़्ज़ा बन जाता है। तो आप लोग चलिए देखिए कि कैसे बनाई है ये रेसिपी। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस ये देखिए एक कटोरी हमने ले लिया है बेसन और ये हमने एक कटोरी पानी ले लिया है जिससे हम बनाएंगे बेसन का घोल। एक बात और गाइस, जो आपने पिछली वीडियो हमारी देखी होगी जिसमें हमने ब्रेड का पकौड़ा बताया है बनाना तवे पर, तो ये लगभग लगभग उसी की तरह से है, कोई दिक्कत नहीं है, बदलाव भी नहीं है। और वो उसकी उसी की स्टफिंग हमने यूज़ करी है अपनी इस रोटी पिज़्ज़ा में। तो आप अपने हिसाब से इसकी स्टफिंग बना सकते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। क्योंकि अगर हम उसी वीडियो में हम अपना रोटी का भी बता देते तो आपको बहुत लंबी वीडियो हो जाती, इसीलिए हमने इसकी वीडियो अलग बनाई है। तो देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी बेसन की, इसी तरह से हम बना लेंगे कि बहुत गाढ़ा भी नहीं हो और बहुत थिक भी ना हो। तो चलिए देख लेते हैं कि ये कैसे बनी है। ये देखिए इसमें हमने डाला दो से तीन पिंच हींग, स्वाद अनुसार नमक, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर कलर के लिए, ये रही धनिया पाउडर, अजवाइन, इसको मसलते हुए हम ऐड करेंगे, स्मेल अच्छी आती है और इसको हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं अच्छे से मिक्स करेंगे जिससे कि सारे मसाले अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएं। दो प्याज स्टफिंग के लिए देख सकते हैं, हरी मिर्च, लहसुन की दो कलियां, एक मीडियम इंच अदरक का टुकड़ा और ये एक टमाटर। इसको हम बारीक चॉप कर लेंगे अपने चॉपर में डालकर। तो ये देखिए हो चुका है। तो चलिए ये देखिए आलू हमने ग्रेट कर लिए हैं, जो कि हमने दो से तीन आलू लिए हैं ग्रेट करके। तो ये देखिए कढ़ाई में हमने डाल लिया है दो स्पून के करीब ऑयल। अब हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा हाफ टेबल स्पून। इस देखिए स्टफिंग हम पहले भी ये बता चुके हैं, ठीक है, क्योंकि हमने सिर्फ आपको एक यूज़ बताया है, इसमें तरीका बताया है कि आप रखी हुई रोटियों को कैसे यूज़ में ला सकते हैं। तो ये देखिए हमने प्याज को भून लिया है और इसमें थोड़ा सा डाल दिया सॉल्ट, जिससे कि ये हमारा अच्छे से कुक हो जाए प्याज। आप देखिए कुछ फ्लेवरफुल मसाले ऐड कर रहे हैं, मिर्च, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, और इसको हम मिक्स कर लेंगे।
और इसमें अब हम ऐड करेंगे आलू, पालक। बच्चे पालक बिल्कुल नहीं खाते हैं। धनिया हरी, बच्चे पालक बिल्कुल नहीं खाते हैं क्योंकि उनको पालक बिल्कुल टेस्टी नहीं लगता, अच्छा नहीं लगता है, मगर इसमें पालक बहुत अच्छे से खाएंगे। तो इसको मिक्स करेंगे। इसमें डालेंगे पानी दो से तीन स्पून, क्योंकि इसको हमें, इस पेस्ट को हमें स्मूथली बनाना है, जिससे कि हम जब इसको यूज़ करें तो ये अच्छे से रोटी पर फैल सके, इसी वजह से। तो चलिए, नमक टेस्ट के अनुसार। देखिए इसी तरह से हम करते हुए मिक्स कर लेंगे। चाट मसाला, अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर की जगह पर आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अगर खट्टा ज़्यादा नहीं पसंद है तो आप गरम मसाला ऐड कर लीजिए, और जिसे खट्टा पसंद है वो अमचूर पाउडर और ऐड कर सकता है लेमन। तो ये देखिए पेस्ट हम देख लेंगे। तो ये थोड़ा सा थिक लग रहा है क्योंकि रखने की वजह से, तो थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड करेंगे दो से तीन स्पून, और इसको हम फिर से फेंट लेंगे। दूसरी साइड पर हमने तवा रख दिया है। तो ये देखिए हमने ले ली है रोटी। अब हम इस पर अपनी जो स्टफिंग रखी थी उसी को प्लेस करेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से हम अच्छे से फैला देंगे, क्योंकि स्टफिंग हमने इसीलिए स्मूथली बनाई थी, थोड़ा सा पानी ऐड करके, जिससे कि हमारी रोटियों पर अच्छे से चिपक जाए। तो ये देखिए हमारी स्मूथली रोटियों पर चिपक चुकी है। और अब देखिए ये जो हमने बैटर बना कर रखा है इसको हम इसके ऊपर ऐड कर देंगे। अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी खाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी सूजी या फिर चावल का आटा सबसे बेस्ट है कि आप चावल का आटा इस पर ऐड कर दें इसमें। और ये देखिए फैल गया था, हमने अपना फैला दिया है। और आप देखते रहिए कि हमें रोटी को कैसे इस पर प्लेस करना है। तो ये देखिए हमने प्लेस कर दी है रोटी तवे पर अपने। तो इसको हम पका लेंगे। ये देखिए अच्छे से इस पर लगाएंगे ऑयल। देखिए सारे इंग्रेडिएंट हमारे पके हुए हैं, बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा, सिर्फ और सिर्फ हमको बेसन को पकाना पड़ेगा बस। तो हमने इसको क्रिस्पी नहीं ज़्यादा किया है, इसलिए हमने चावल का आटा वगैरह ऐड नहीं किया है। आप लोग चाहें तो चावल का आटा इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं गाइस, इसी तरह से हम कितनी आसानी से इसको हटा ले रहे हैं। और अब हम इस पर अच्छे से ऑयल लगाएंगे और इसको अच्छे से क्रिस्पी होने तक कुक करेंगे, जिससे कि बेसन का जो ऊपर बैटर लगाया हुआ है वो भी अच्छे से कुक हो जाए। तो इसको उलटते पलटते अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे।
और जिन बच्चों को आलू के पराठे बहुत पसंद हैं तो उनको तो ये बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप पिज़्ज़ा बनाना चाहते हैं तो इसमें बस चीज़ ऐड कर दीजिए, पिज़्ज़ा बन जाएगा। तो ये देखिए, हमने अपने सारे बना करके रख लिए हैं तो इसको अब हम कट करेंगे। और ये देखिए कितना यम्मी, कोई देख कर नहीं कह सकता है कि ये रोटी से बना हुआ है। और इतना टेस्टी, इतना यम्मी है कि आप इसका स्वाद भूल नहीं पाएंगे। तो ये देखिए गाइस, इसको हम कट करके अब दिखाएंगे आपको। तो चलिए, आप इसको शेजवान चटनी या किसी चटनी के साथ, जो भी चटनी आपको पसंद आए आप उसके साथ इसे कर सक, खा सकते हैं। और इसे चाय के साथ तो ये बहुत टेस्टी लगता है। तो ये देखिए, हमने कट करके दिखाया, कितना प्यारा लग रहा है, इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी लग रही है। तो इसी तरह से आप ये बनाकर बच्चों को कर दें खुश। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो आपको तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट recipe के साथ। बाय।